नज़र डालते हैं happiest mind पे क्योंकि यहां पे कंपनी के नतीजे आये थे और इस बार अगर हम नतीजे देखे तो यहां पे कंपनी क्या जो margins है वो थोड़े से घटे जरूर हैं अगर हम तिमाही दर तिमाही देखे 22% के आसपास रहे हैं वहीं कंपनी की आय बढ़ती भी नज़ बिजनिस सर्विसेस के राचीव जैंजर चुके हैं आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है इचीना स्वादेश पे वेंकर जी सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे और इस बार अगर हम देखें तो थोड़ी सी स्लोडाउन देखने को मिल रहा है जैसे कि में नंबस भी देख रही थी आपके मार्जिन्स हलके कमजोर आए हैं ग्रोथ रेच में भी हलकी सी गिरावट देखने को मिली है आम से बात करें कि आगे के लिए आप किस तरीके की दिमांड देख रहे हैं क्या यहां से कुछ ते सक्षेप रहे हैं ऑलगो से खिंठ र citizen थी आपको ते मटन देख रहे हैं इनीर आपके में वर रहे हैं में घथे सैंस्ए अलोग में गाफ लिए घख रहे हैं में ध इसक्वाटर में एटीन यू लोगों साइन अप कर चुक है। तो all of this takes a little time for us to start building into and build a fraction on revenues. So, the business is picking up, maybe the pace at which it should have picked up is slightly slower than what we would have desired. But the fundamental growth is in our business. This is our profitability, 25.5% profitability is also something that we are showing. So, overall, the financials are healthy, the growth is in place. Expectation in comparison is a little bit less because expectation is always high from us. We are already on top of the pack in terms of in comparison to mid-cap and leading large-cap companies. बिल्कुल राजीव जी के पास सब मैं अगले सवाल के साथ लोटूंगा. राजीव जी, अगर हम बात करें तो US में मंदी और EdTech वर्टिकल इन सब के बारे में बहुत बात हो रही है. लेकिन क्या आप हमें बताएंगे कि ये जो सुस्ती की बात चल रही है, क्या ये US और BFSI तक ही सीमित है या ये टिकल करेंगी ये येरप और बाकी अनिवर्टिकल तक भी? येरोप में थोड़ा कम है, हमारा आप देखेंगे ग्वेर्टिकल थोड़ा कम है ये उएस में जेड़ थोड़ा कम है रेटेल सीपीचीट, वर्टिकल में अभी भी पीपल और कमप्वीज और स्टिल अभीज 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 देखा कि मोरीज ने भी तोड़ा डाउंडरेट किया है तो सम बैंक्स को लास नाइट, प्यक्तिक्त अभीज प्यक्तिक करें धगीज अभीज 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 अभ्य। तम्सकंव रयरूंज थे. जहां हमारा ज्यादा पेनिटेशन है, वो एरिया इस कंटीनी तो ग्रोव हो रहा है, वर ओवरान आपने जैसे बताया कि थोड़ा स्लोडाउन है, BFSI में है, रीटेल CPG में है, हमारे उरोपिन बिजनस में थोड़ा इंपक्त हुआ है, बट ओवरान आप एग्रिगेट नंबर देखेंगे, औरमस फार 4.7% वेंकर ने बताया, 13 quarters of 25% plus EBITDA margin, so we continue to be the leader of the pack in most of the parameters. आपसे अब मेरा अगला सवाल होगा, यह 25% margin slower growth के बाद भी दिख रही है, तो क्या यह कहना सही होगा कि जो आपने guidance दिया है, 22% से लेकर 24% का, क्या उससे बेहतर margin आगे भी दिख सकती है क्या? हमारा guidance, margin guidance है 22 to 24%, और जो margin हमने 25.5% का report किया है, टृफे इनास की 10% आपर भी दिख सकती है, तो आपर बैन सब्सक्राइब मेरा जाख सकती है ने ने टोस्ते हैं, आप देखेंगे तो अगले कोर्टर में तो डारी सालरी इसा भी रही ने तो तो देखेंगे, but the focus will be to make sure that we grow the cup line, get the volume increase, rate increase, and just to highlight, this is the first quarter that we have breached the free cash flow number of 100 crores. So, जैसे 13th quarter of 25% growth, we have also maintained the 100 crore mark, we have breached the 100 crore mark on free cash flows. margins के साथ साथ आपको return on capital employed or return on equity देकना चाहिए, वो भी बैतर रा, which is 6 and 33%. So, we are performing well on the financial metrics. growth का जो हम बात कर चुके हैं, that also we are seeing reasonably good growth and coming in from existing business and new low growth. दोनों के मताबरिक. This another one point is, हमारा billion dollar corporations जो हम रिपोर्ट करते हैं, लोगो विन में, वो 55 से 57 हो गया है. So, in this difficult market, or the way people talk about difficult economic environment, there is a lot more focus on newer age, new age technologies. अभी आज़किल सभी लोग बात कर रहे हैं, generative AI, chat GPT के बारे में, we are seeing strong interest and off-take in that as well. And as we speak, we are selling those services into our existing customers quite seriously. यानि ग्रोथ को लेकर काफी management, काफी evolution को लग रहा है, कि जो margin growth है, ये 25% के उपर लगतार 13 तीमाही तक तो रही है, आगे भी बेहतर margin की उमीद की जा रही है. शुक्रिया राजीव भी आपका, वेंकेर रमन साहब, आपका, वक्त निकाला ETNOW स्वदेश के लिए. चलिए आगे बढ़ते हैं किरन